गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अभी टाइम हुआ है सात बजे का, तो ये है मॉर्निंग का व्यू, तो आप देख सकते हैं। तो मैं व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मॉर्निंग से। तो ये है गाइस मॉर्निंग का व्यू, कुछ इस तरीके का है। आज आज मौसम है बिल्कुल साफ, आप देख सकते हैं आसमान की और एक भी बादल नहीं है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ये है सामने श्रीखंड महादेव, तो यहाँ पे बर्फ़ पड़ी है, ये आप देख सकते हैं। और ये सामने है निरमंड, जो कि हमारी तहसील है। फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं कद्दू का टाइप का, ये इसको हमारी भाषा में रेटा बोलते हैं। ये कद्दू नहीं है, ये रेटा है। तो इसकी हम आज बनाएंगे बढ़िया, जो कि खाने के लिए होती है। तो फ्रेंड, हमारे जो यहाँ माघ महीने में बड़िया डालते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ मम्मी जी जो है इसको कद्दूकस कर रही है काट के इस रेटे को। तो इसको सबसे पहले कद्दूकस करना पड़ता है इस तरीके से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके जो है इसको काट के कद्दूकस किया जाता है। तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कद्दूकस हो चुका है रेटा। तो हमने दो रेटे के, दो रेटे को कद्दूकस किया है। तो इससे जो है पानी बहुत ज़्यादा निकलता है। तो पानी फ्रेंड्स, ये पानी जो है इससे पूरी तरीके से निकलना चाहिए बाहर। तो ये इसको जो है बाद में निचोड़ा जाता है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं, ये डाले हैं हमने मूंग डाले हैं गाइस इसमें पतीले में, आप देख सकते हैं। ये हमने एक दिन पहले डाल के रखे थे पानी के बीच भिगोने को। ये तब तक डालने चाहिए पानी के बीच जब तक ये नरम ना हो जाए, तब इसको पीसने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं गाइस, रेटे के बीज, इतने सारे बीज इसके अंदर से निकलते हैं। तो इन बीजों को हम सुखाएंगे और इसको बीजने के लिए रखेंगे। ये देख सकते हैं आप, ये है मिंकू जो कि हमारा बगीरा है। ये अभी सोया हुआ है धूप में।
तो फ्रेंड्स, मम्मी जी ने यहाँ इसमें मसाला मिला दिया है, मूंग की दाल और मसाला और रेटा। तो इसको जो है मिलाते हैं मिक्स करके। तो आप देख सकते हैं इस तरीके की बढ़िया डाल रखी है। तो इनको ऐसे गोल गोल करके डालते हैं सुखाने के लिए और जब तक के बिल्कुल सूख ना जाए तो बन के ये तैयार हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं हमारे चीकू पीकू जो कि यहाँ मस्तियाँ कर रहे हैं किल्टे के अंदर। तो इनकी शरारतें आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह से हमारे यहाँ रेटे की बड़िया डालते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। इनको जो है कड़ी के बीच ही डालते हैं, कड़ी के बीच बनाते हैं। तो ये हमारे यहाँ इसी तरह की बनाते हैं। तो कैसी लगी गाइज आपको हमारी छोटी सी वीडियो?
फ्रेंड्स, अभी जा चुकी है हमारे घर के पास से धूप। धूप पहुंच गई है वहाँ नीचे, जैसे कि आप देख सकते हैं। और देख सकते हैं आप व्यू कुछ इस तरीके का है। तो हमारे यहाँ से आजकल धूप जाती है दो बजे के करीब। फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। तो वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो हमारे यहाँ जो है इस तरीके की बढ़िया डालते हैं। आप भी कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं, जो मैंने आज वीडियो में दिखाया बढ़िया कैसे डालते हैं। तो प्लीज़ कमेंट करना। तो फ्रेंड्स, जो चैनल में नए बने हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस भी ज़रूर करना ताकि आने वाली वीडियो की ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं अब अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय वीर बजरंगबली, नमस्कार।